Self S K Sharma, आप देख रहे हैं YouTube channel learn to do coding, जिसमें मैं आपको C लैंग्वेज सिखा रहा हूं और आज है program number 15, a menu driven program for converting temperature from Fahrenheit to Celsius and vice versa. Program number 13 और 14 में भी मैंने आपको स्विच केस की हेल्प से menu driven program बनाना सिखाया था और ये एक और menu driven program है जिसमें हम स्विच स्टेटमेंट यूज़ करेंगे। तो चलिए प्रोग्राम को समझ लेते हैं सही तरह से क्या करना है। Using a switch case statement, write a menu driven program to convert a given temperature from Fahrenheit to Celsius and vice versa. For an incorrect choice, an appropriate message should be displayed. यानी कि हमें यूज़र से पूछना होगा कि अगर आप Fahrenheit टू सेल्सियस करना चाह रहे हो या फिर सेल्सियस टू Fahrenheit करना चाह रहे हो, और हो सकता है वो गलत चॉइस दे तो हमें कोई उपयुक्त मैसेज जो है प्रिंट करना होगा। यहाँ पर एक हिंट है, यानी कि एक फार्मूला है। इस फॉर्मूले में सी का मतलब है temperature in Celsius and F का मीनिंग है टेम्परेचर इन Fahrenheit. तो ये Fahrenheit को सेल्सियस में कन्वर्ट करने का फार्मूला है। इसी फार्मूले को थोड़ा चेंज करके आप सेल्सियस टू Fahrenheit के लिए भी यूज़ कर सकते हो। तो चलिए प्रोग्राम देखते हैं। ये प्रोग्राम आपकी स्क्रीन पर आ गया है। इसे मैं टर्बो सी में लेकर चलता हूँ। यहाँ मैंने ऑलरेडी टर्बो सी में इसे टाइप किया हुआ है। तो चलिए इसे समझते हैं। सबसे पहले तो यहाँ पर केवल S T D I dot H header file include करेंगे। मैथ डॉट एच मैंने असल में दूसरे प्रोग्राम से इसे कॉपी पेस्ट किया था, तो इसकी हमें ज़रूरत नहीं है, इसे हटा देते हैं। अगर रखते भी हैं बेवजह, अगर आप एक्स्ट्रा हेडर फाइल इंक्लूड कर लेते हैं तो उससे प्रोग्राम के एग्जीक्यूशन पे कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, तो इस चीज़ का ध्यान रखें आप। तो मेन फंक्शन में हमने यहाँ सी एच वेरिएबल लिया है जो हम चॉइस के लिए ले रहे हैं, और एफ Fahrenheit टेम्परेचर के लिए और सी सेल्सियस में टेम्परेचर के लिए ले रहे हैं। इसके अलावा हमने यहाँ मेन्यू शो कर दिया, जैसा पिछले प्रोग्राम में मैंने किया था वैसे ही मेन्यू यहाँ पे हमने शो किया है। और यहाँ कन्वर्जन Fahrenheit टू सेल्सियस, इसके लिए हमने ले लिया वन और ऐसे ही टू ले लिया फ्रॉम सेल्सियस टू Fahrenheit के लिए। तो एंटर चॉइस, यूज़र चॉइस देगा, सी एच वेरिएबल में चॉइस आ जाएगी, हो सकता है वो वन दे, टू दे या कोई गलत नंबर दे। तो सी एच वेरिएबल को हम स्विच की एक्सप्रेशन बना देते हैं और यहाँ पर सी एच की वैल्यू केस वैल्यू से कंपेयर होगी। तो अगर केस वन से मैच होता है, इसका मतलब है कि यूज़र Fahrenheit में इनपुट करके सेल्सियस में कन्वर्ट करना चाह रहा है। तो केस वन में हमने एक प्रिंटफ लिया जिसमें हमने लिखा enter temperature in Fahrenheit, F में हमने इनपुट कर लिया टेम्परेचर और ये हमने अपना फॉर्मूला लगा दिया five multiply F minus thirty two divide nine, और जो भी रिजल्ट आएगा वो सी में आ जाएगा। तो इस तरह से Fahrenheit की वैल्यू सेल्सियस में कन्वर्ट हो जाएगी। फिर हम यहाँ एक मैसेज शो कर देंगे equivalent temperature in Celsius is और सी, सी की वैल्यू डिस्प्ले हो जाएगी, देन ब्रेक।
इसी तरह से बिल्कुल सेम मैंने यहाँ कॉपी करके इसे पेस्ट कर लिया था, वन की जगह टू कर दिया, केस टू आ गया, enter temperature in Celsius, C में इनपुट कर लिया इस बार, और सेल्सियस को Fahrenheit में कन्वर्ट करने का ये फॉर्मूला होता है, उससे मैंने कन्वर्ट किया और एफ में डाल दिया one point eight multiply C plus thirty two. फिर प्रिंट किया एफ को, क्योंकि इस बार हमें Fahrenheit में डिस्प्ले करना है, एंड then break. Her case में ब्रेक होता है, ये तो आप जानते ही हैं। और एक डिफ़ॉल्ट ले लिया, किसी वजह से यूज़र अगर गलत चॉइस देता है तो इनवैलिड चॉइस प्रिंट हो जाएगा। तो ये प्रोग्राम कंप्लीट हो गया यहाँ पे। चलिए इसे रन करके देख लेते हैं। ये मेन्यू शो हो रहा है यहाँ पर। सपोज करो हमने वन दिया, यानी कि हम Fahrenheit टू सेल्सियस करना चाह रहे हैं, तो देखो प्रोग्राम हमसे Fahrenheit में टेम्परेचर मांग रहा है। सपोज मैंने यहाँ पर 98 दे दिया, तो वो इक्विवेलेंट टेम्परेचर इन सेल्सियस दिखा रहा है 36.6। एक बार फिर से रन करते हैं। सपोज इस बार मैंने चॉइस दी टू, तो इस बार वो सेल्सियस में मांग रहा है। मान लिया मैंने 36.5 दिया, तो सेल्सियस में ये इक्विवेलेंट Fahrenheit में दिखा रहा है 97.69। तो इस तरीके से ये प्रोग्राम चल रहा है। अगर कोई गलत नंबर हम इनपुट करते हैं एज ए चॉइस, तो फिर ये हमें इनवैलिड चॉइस दिखा रहा है, प्रोग्राम यहाँ पर एंड हो रहा है। तो I hope आपको ये प्रोग्राम समझ में आ गया होगा। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे एक लाइक कर दीजिए, और इस चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है आपने तो फिर जहाँ लर्न टू do coding लिखा हुआ है वहाँ टच करके इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन भी प्रेस कर दें। तो आज के लिए इतना ही, thank you.